आज हम अपना तीसरा लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं Modern Indian history का स्पेशल लेक्चर्स को साइड करते हुए। ये बेटा Maratha Empire के बारे में है। Maratha Empire जो हमें Modern India में पढ़ना है वो हमें साहू जी से पढ़ना है, शिवाजी के बारे में हमने नहीं पढ़ा। तो शिवाजी के बारे में मैं एक स्पेशल लेक्चर आपका बनाऊंगा, जैसे महात्मा गांधी के लिए बनाया है, उसमें हम उनको पढ़ लेंगे। शिवाजी को फाइनली गिरफ्तार किया औरंगजेब ने। पहले शिवाजी थोड़े क्रोध में आ गए, क्योंकि पहले क्या होता था, जब मनसब किसी को मिलती थी तो मनसब के बाद या कोर्ट के जितने भी लोग थे मुगल एम्पायर में उन्हें बैठने को नहीं मिलता था, खड़े रहने को मिलता था। तो शिवाजी अपने बेटे के साथ गए, उस मामले में उखड़ गए कि भैया हम क्यों खड़े रहे, हम भी पाँच हजार के मनसबदार हैं, और गए थे दोस्ती करने, बट कुछ ऐसा बोल दिया कि फिर औरंगजेब ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और शिवा डायनेस्टी वहाँ से Maratha ख़त्म हो जाती। बट शिवाजी थोड़े लक्की निकले और उन्होंने फूलों की टोकरी में खुद को छुपा कर एस्केप हो गए और बेटा वहीं रह गया। तो ये कहानी यहीं से स्टार्ट होती है कि इनका बेटा जब रह गया उसे जब छोड़ा जाएगा तब, और इधर शिवाजी के मरने के बाद ताराबाई आ गई। तो वो कुछ स्टोरीज़ हैं जो आपको नहीं बताई मैंने, तो वो स्टोरीज़ मैं आपको एक स्पेशल लेक्चर में शिवाजी के बारे में बता के दे दूंगा। <clears throat> तो चलिए बिना देर किए हम अपना लेक्चर आज का स्टार्ट करते हैं। Maratha bid for Indian empire में आपको ये बता दूं कि Modern India जब स्टार्ट होती है तो सारी डायनेस्टीज में सिर्फ एक डायनेस्टी होती है Maratha, जो मुगल्स के बाद एम्पायर को कैप्चर करने की कैपेबिलिटीज और सबसे बड़ा एम्पायर बनने की कैपेबिलिटीज रखती थी। तो जाहिर सी बात है भाई इनके चांसेस थे एम्परर ऑफ india बनने के, बट प्रॉब्लम क्या थी कि मराठाज में यूनिटी की कमी थी, एक दूसरे से लड़ते रहते थे और <clears throat> कोई बेटर प्रोग्राम नहीं था कि एम्पायर कैसे बनेगा और कैसे चलेगा। साहू ने सिविल वॉर जीत ली थी अपनी आंटी ताराबाई के अगेंस्ट जब उन्हें जेल से छोड़ा गया। बट इससे क्या हुआ, एक नया फॉर्म आपके सामने आ गया जिसको बोलते हैं कि भाई अब जो होगा चीफ मिनिस्टर बनाने के लिए या पेशवा बनाने के लिए हम किसी और को रखेंगे ताकि अब ऐसी कोई सिविल वॉर ना हो। तो लीडरशिप दे दी गई बालाजी विश्वनाथ को, जो पहले पेशवा बने साहू के। बालाजी विश्वनाथ ने बहुत अच्छी सर्विस की और इसीलिए इनको टाइटल दिया गया सेना कार्ते। ठीक है, साहू जी ने इन्हें सेना कार्ते का टाइटल दिया क्योंकि सेना कार्ते ने सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या की थी, इन्होंने सारा सिविल वॉर सेटल कर दिया था। तो आइए बिना देर किए बालाजी विश्वनाथ के बारे में पढ़ते। साहू जी ने बेटा इन्हें पेशवा बना दिया था 1713 में। 1713 से 1720 तक ये मुख्य प्रधान या चीफ मिनिस्टर की तरह काम करते रहे। पेशवा की पावर जो थी वो आ, पूरी इन्हीं के ऑफिस में थी और ये दूसरे सरदारों के साथ मिलके काम करते थे। डिप्लोमेसी के मास्टर थे। <clears throat> इन्होंने अंतर अंतर जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स को बोलते हैं, जो अंदर से डिस्प्यूट्स चल रहे थे मुगल ऑफिसर्स के बीच में, उसका फायदा उठाकर मराठा पावर को बढ़ा लिया। इन्होंने जुल्फिकार के पास गए और वहां से चौथ और सरदेशमुखी वसूल करने का राइट ले लिया डेक्कन का साहू के लिए। उन्होंने पैक्ट साइन किया सैयद ब्रदर्स के साथ, जिससे इन्होंने ये कहा कि जो उनकी टेरिटरीज हैं शिवाजी की, वो उन्हें जैसी थी वैसी वापस दे दी जाए, और चौथ और सरदेशमुखी सिक्स प्रोविंस डेक्कन की थी उसका इन्होंने ले लिया और अपने किंगडम को इन्होंने स्वराज्य कहा। इसके बाद साहू जी ने मुगल की सर्जनिटी भी एक्सेप्ट की, उसे रिकॉग्नाइज किया और इसी बिहाफ पे साहू जी नंगे पैर औरंगजेब की टॉम पे गए जो खुलदाबाद में थी। फिर बालाजी विश्वनाथ ने मराठा फोर्स के साथ एकम्पनीड किया सैयद हुसैन अली को दिल्ली और सैयद ब्रदर्स की मदद की कि फर्रुखसियार को गद्दी से हटा दें। फिर बालाजी विश्वनाथ ने कॉम्प्लेक्स सिस्टम मराठा सरदार्स का बताया, जिसमें उन्होंने सेपरेट एरियाज बनाए जहां पे चौथ और सरदेशमुखी ये लोग कलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट होगा किंग और सरदार में, बट जो सरदार है वो ज़्यादा रखेंगे क्योंकि उन्हें अपने एक्सपेंसेस चलाने होते हैं। इस सिस्टम से सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आई कि ये सिस्टम जब इन्होंने स्टार्ट किया तो आ, जो एम्बिशियस सरदार थे उन्होंने इसका फ़ायदा उठाया और सेंट्रल अथॉरिटी यहीं से वीक होनी स्टार्ट हो गई। सिस्टम वतन्स और सरजमन्स सर अंजाम्स, ये दोनों ऐसे वो थे जिससे मराठा सरदार स्ट्रांग होते गए, ऑटोनॉमस होते रहे और सेंट्रल पावर से जेलस होते गए। इसके चक्कर में लगातार एक दूसरे से लड़ते रहते थे, ठीक है, और इवन सेंट्रल अथॉरिटी से लड़ते रहते थे। इससे अंदर इंटरनल क्वेरल्स स्टार्ट हो गए, ठीक है, आंतरिक रूप से लड़ाई झगड़े प्रारंभ हो गए। और इसका बट ये है कि इसमें ये लोग कभी भी किसी की हेल्प नहीं लेते थे, ना ही निजाम की ना ही ब्रिटिश की। और मराठों ने महाराष्ट्र के बाहर निकलना स्टार्ट किया, इन्होंने सेंट्रल आर्मी बनाई और डायरेक्टली कंट्रोल्ड बाय किंग थी। पेशवा ऑटोनॉमस चीफ थे आर्मीज के और वो रॉयल रहती थी उनके लिए और उनसे मैनेज होती थी। बालाजी विश्वनाथ को बेटा इनके 20 साल के बेटे बाजीराव ने सक्सीड किया। बाजीराव को ग्रेटेस्ट पेशवा बोला जाता है, greatest exponent of guerrilla tactic. इन्होंने गोरिल्ला टैक्टिक शिवाजी के बाद फॉलो की। आ, पेशवाशिप के रियल फाउंडर माने जाते हैं। इन्होंने अपना पहला नॉर्थवर्ड एक्सपेंशन स्टार्ट किया मराठा फ्लैग का और कृष्णा से आगे गए। इसके बाद इन्होंने ये कहा कि अगर किसी सूखे हुए पेड़ को काटना है तो उसकी ब्रांचेस पे अटैक करने से अच्छा सीधे पेड़ पर अटैक करो, ब्रांचेस अपने आप गिर जाएंगे। इसके बाद ही put forward the idea of Maratha empire, जिसे हिंदू पदशाही बोलते हैं, तो इन्होंने ये स्टार्ट किया। ये राइवल थे डेक्कन के निजाम के और इनके साथ लगातार लड़ाई होती रहती थी। और राजा ऑफ कोल्हापुर की जो थी उससे बाजीराव और शाहू से लड़ाई होती रहती थी। बाजीराव ने डिफीट किया निजाम को दोनों ओकेजन्स पे, एक आपका पालखेड़ और एक भोपाल में, और उनसे कंपेल किया कि वो चौथा और सरदेशमुखी छह प्रोविंस का इन्हें देने लगे। एक लॉन्ग कैंपेन की इन्होंने सिद्दीस ऑफ जंजीरा पे आ, और उनको वहां से हटा दिया। इन्होंने साल सिटी एंड बसीन भी पोर्चुगीज से कैप्चर कर लिया था। इनके टाइम पर मराठा फैमिलीज जैसे गायकवाड़, होलकर, सिंधिया, भोसले ये सामने आई प्रोविंस में, बहुत प्रोमिनेंस पावर बनी और इन्होंने अपने आप को सेमी इंडिपेंडेंट बना लिया। इन 1740 बाजीराव डाइड और मराठा का कंट्रोल, तब तक मराठा का कंट्रोल मालवा, गुजरात और बुंदेलखंड तक था। इन्होंने मराठा किंगडम जो से महाराष्ट्र की थी उसे india का एक एक्सपेंडिंग एम्पायर बना के रख दिया। ये फिर भी फेल हो गए एक अच्छा फर्म फाउंडेशन ले करने में तो और ध्यान नहीं दे पाए जिसको कॉन्कर किया उसके एडमिनिस्ट्रेशन पे। यही एक चीफ कंसर्न था, ठीक है, क्योंकि इनके साथ क्या था कि जो सरदार्स होते थे उन्हीं के पास सारे राइट्स थे कि वो इन सब चीज़ों को कलेक्ट करें। <clears throat> फिर आते हैं बेटा बालाजी बाजीराव। ये बाजीराव फर्स्ट के सन होते हैं, इन्हें नाना साहेब भी बोलते हैं। किंग साहू बेटा 1749 में मर जाते हैं और सारे स्टेट अफेयर्स के मैनेजमेंट पेशवास के पास आ जाते हैं। विद संगोला एग्रीमेंट 1950 में होता है। आ, उसके बाद जो पेशवा है डिफेक्टो रूलर होंगे और ऑफिशियल हेड होंगे एडमिनिस्ट्रेशन के। अब क्या होता है, पेशवा जो होता है वो गवर्नमेंट को शिफ्ट कर देते हैं पूना एज एन हेडक्वार्टर, और बालाजी बाजीराव की मराठा आर्मी जो थी वो पूरे india को ओवररन करती है। 1751 में बेटा बंगाल के नवाब अलीवर्दी खान को सीड करते हैं, उनको कैप्चर कर उनके पास जाते हैं और उनसे एरिया उड़ीसा से लेकर उड़ीसा ले लेते हैं। हेड टू सीड उड़ीसा किसको मिल जाता है, रघुजी भोसले को। और 1760 में निजाम हरा दिए जाते हैं उदयगिरी में और उनकी भी बहुत सारी टेरिटरी कैप्चर कर लेते हैं। नॉर्थ में मराठा बहुत बड़ी पावर बन जाते हैं, है ना, मुगल थ्रोन के पीछे। और 1752 में ये मादुल मुल्क की मदद करते हैं कि वो वजीर बन जाए, और बड़े वजीर जनरली इनके हाथ का पपेट था। आ, पेशवा अपने भाई रघुनाथ को पंजाब कैंपेन के लिए भेज देते हैं जो इनके कंट्रोल में था, और वहाँ के एजेंट अहमद शाह अब्दाली के जो एजेंट एजेंट होते हैं उनको वहाँ से हटा देते हैं।
अब यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है मास्टरी का, कहाँ पर? नॉर्थ india में, जिसमें maratha और अब्दाली आमने सामने आएंगे। Abdali formed alliance with whom? Rohilla के रूलर नाजिबुद्दौला और सुजाउद्दौला के साथ, अवध के, जिन्हों दोनों को बहुत बुरी तरह मराठाओं ने हराया था। पेशवा ने भी एक पावरफुल आर्मी अपनी भेजी नॉर्थ india में, ठीक है। <clears throat> नॉमिनल कमांडर थे इनके माइनर सन विश्वास राव, और कमांड थी इनके कजन भाई सदाशिव राव के हाथ में, सो सदाशिव राव भाव के हाथ में। इसके बाद यूरोपियन स्टाइल की इन्फेंट्री आर्टरी सब पेशवा के पास भी थी, जिनको इब्राहिम खान गर्दी कमांड करते थे। मराठास बहुत ज़्यादा एलाइज नॉर्थ में नहीं पा पाए, क्योंकि नॉर्थ में बहुत सारे राजपूत, अवध, सिख, जाट सब के इंटरनल मैटर में ये लोग इंटरफेयर करते थे, तो दे हैव टू फाइट, तो इन्हें अकेले ही लड़ना पड़ा और इनको थोड़ा सा सपोर्ट मिला था वजीर इमादुल मुल्क से। इसके बाद इनकी फाइटिंग में बहुत सारे maratha कमांडर्स जो थे वो उनकी भी वीकनेस सामने आई। फोर्स ऑफ अब्दाली maratha पानीपत में बेटा 14 जनवरी 1761 को मिली। तीसरी पानीपत की बैटल है। देखिए पानीपत की तीन बैटल हुई, तीनों बहुत डिसिसिव थी। आप ये नहीं कह सकते कि पानीपत की एक भी बैटल ऐसी थी जिसने कोई डिसीजंस नहीं लिए। पानीपत की हर एक बैटल बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है। देखिए जब फर्स्ट बैटल हुई तो क्या हुआ, मुगल एम्पायर सेटल हुआ। सेकंड बैटल जब हुई तो क्या हुआ, अकबर के रीजन से दोबारा मुगल एम्पायर स्ट्रेंथन हुआ। जब थर्ड बैटल हुई तो क्या हुआ, थर्ड बैटल से maratha रेस से आउट हो गए और ईस्ट india कंपनी या ब्रिटिशर्स को पावर कैप्चर करने का मौका मिल गया। अब इसमें क्या होता है बेटा, थर्ड बैटल में पेशवा सन बाजीराव और उनके कजन सदाशिव राव और कई सारे कमांडर्स जो होते हैं वो अपनी लाइफ को खो देते हैं, दे डाई। अब ये मर जाते हैं बेटा इसमें। इसके बाद सिर्फ maratha नहीं ना अफगान को इस बैटल से कुछ मिलता है, दोनों को कोई फायदा नहीं होता, बल्कि ये डिसाइड करती है कि india पे कौन रूल नहीं करेगा। इससे मीन्स में भी कई क्वेश्चंस आते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। बैटल ऑफ पानीपत थर्ड किसी के लिए भी इंपॉर्टेंस नहीं रखती, दोनों के दोनों लोग इसमें कोई बेनिफिट नहीं पाते, दोनों का लॉस ही होता है। maratha की ये डिफीट है ईस्ट india कंपनी को मौका दे देती है कि वह india में अपनी पावर फैला पाए। इसके बाद बेटा इनकी डेथ के बाद माधवराव फर्स्ट बैठते हैं। जैसे पानीपत की बैटल होती है, बालाजी बाजीराव के सन बाद माधवराव 1761 में पेशवा बन जाते हैं। ये निजाम को हराते हैं, हैदर अली और मैसूर को ट्रिब्यूट देने के लिए बोलते हैं और दोबारा कंट्रोल कर लेते हैं नॉर्दर्न india में। आ, फिर से टेरिटरी फैलाते हैं, रोहिलास को हराते हैं, राजपूत स्टेट और जात को। इन 1772 maratha जो है मुगल एम्परर शाह आलम को दिल्ली वापस लाते हैं और ये इनका इनके अंडर कंट्रोल इनका पेंशनर बन जाता है।
ये बहुत रिमार्केबल पेशवा थे, बट 11 साल का ही शॉर्ट पीरियड इन्होंने लिया जिसमें इन्होंने पूरा जो लॉस फॉर्च्यून था वो इनका रीसेटल कर दिया और बेचारे मर गए। अब इसके बाद बेटा इनकी पावर डिक्लाइन होनी स्टार्ट हो जाती है, पावर स्ट्रगल स्टार्ट हो जाता है। रघुनाथ राव जो यंग ब्रदर होते हैं बालाजी बाजी राव के और नारायण राव के बीच में, जो माधव राव के यंगर ब्रदर होते हैं। नारायण राव पेशवा बन जाते हैं, बट सत्रह से इकहत्तर में मार, तिहत्तर में मार दिए जाते हैं। नारायण राव को सक्सीड करते हैं आ, सवाई माधव राव, जिनको सपोर्ट करते हैं नाना फर्नांडिस। और दूसरा रघुनाथ राव जो होते हैं ब्रिटिशर्स के पास जाते हैं और फिर से पावर कैप्चर करने की कोशिश करते हैं। इसी के चक्कर में बेटा क्या होता है, फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर। देखिए अभी पहले मुगल मराठा सरदार आपस में लड़ते थे, बट कभी ना निजाम के पास जाते थे ना अंग्रेजों के पास, यहाँ से अंग्रेजों के पास जाते हैं। पावर ऑफ पेशवा, ठीक है, ये लगातार आपस में लड़ते रहते हैं। स्वामी माधव राव जो होते हैं नाना फर्नांडिस के साथ, और इनकी एलाइज होती है दूसरा रघुनाथ राव। अब यहाँ से इश्यूज स्टार्ट हो जाएंगे। मराठा सरदार जैसे गायकवाड़, भोसले, होलकर, इंदौर, ये सभी पिक्चर में आ जाते हैं। भोसले बेटा नागपुर से आ, रूल करते हैं, इसके इंपॉर्टेंट होते हैं रघुजी। होलकर इंदौर से, मल्हार राव और अहिल्याबाई। इसके बाद सिंधिया ग्वालियर से, माधाजी सिंधिया, और इसके बाद गायकवाड़ बड़ौदा से, है ना, सायाजी राव। और इन्होंने ही याद रखना गायकवाड़ के जो बड़ौदा के मराठा थे सायाजी राव, इन्होंने ही अंबेडकर को स्कॉलरशिप दी थी पढ़ने के लिए। माधाजी सिंधिया जो होते हैं ग्वालियर के, बहुत इंपॉर्टेंट मराठा होते हैं नॉर्थ में। ये पावरफुल आर्मी बनाते हैं यूरोपियन स्टाइल की, और इनमें इक्वली हिंदू मुस्लिम दोनों होते हैं सोल्जर्स। और ये स्टाइल जो बनाते हैं पोर्चुगीज और फ्रेंच की ऑफिसर्स एंड गनर्स की हेल्प से बनाते हैं। ये खुद की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री आगरा के पास बनाते हैं। ये कंट्रोल रखते हैं एम्परर शाह आलम पर, और secure the appointment of Peshwa as the emperor deputy. और पेशवा को जो बादशाह होते हैं इनका डेप्यूटी मतलब नायब मुनाहिब बना देते हैं, ठीक है। और जाहिर सी बात है on this condition that Madhav Shri would act on the behalf of Peshwa, और पेशवा के अगेंस्ट कौन काम कर पाए, ये माधवजी खुद कर पाए। बट क्या होता है, इनकी लड़ाई लगातार होती रहती है नाना फर्नांडिस से, और बिटर एनिमी होलकर होते हैं, तो माधाजी सिंधिया मर जाते हैं सत्रह सौ चौरानवे पर, और नाना फर्नांडिस अट्ठारह सौ में। तो ये वरदा, ये दोनों लास्ट ग्रेट सोल्जर्स थे, और इन्होंने मराठा पावर को एटीन सेंचुरी में ऑन द रियल हाइट ले आए थे। इसके बाद सवाई माधवराव की डेथ हो जाती है बेटा 1795 में, और इसके बाद वर्थलेस बाजीराव सेकंड रघुनाथ राव के पेशवा पेशवा बनते हैं, और ये बसीन में ट्रिटी ऑफ बसीन साइन कर लेते हैं ब्रिटिश के साथ। इतना बेटा मराठा के बारे में है जो आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस रखता है, इसको एक बार आप पढ़ लें, समझ लें, देख लें। अब अगला थोड़ा लेंदी लेक्चर जाएगा ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट ऑफ इंडिया, इसको हम जल्दी रिकॉर्ड करके फिर आपके पास भेजेंगे।
आज तेईस अप्रैल है, उम्मीद करते हैं जल्दी से लॉकडाउन ख़त्म हो ताकि हम लोग रेगुलर क्लास में भी आएँ। और आपको मैं उतना ही बेटा बता रहा हूँ जितना आपके लिए फ्रूटफुल है और यूज़फुल है, आप इतना ही पढ़िए। ध्यान रखिए एग्जाम के पर्पज़ से जितना प्री में पूछा जाएगा और जितनी मेंस के लिए आइडियोलॉजी आपको चाहिए मैं सिर्फ उतनी ही बता रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा इन लेंथ नहीं कर रहा। तो अगला चैप्टर हम ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट ऑफ india करेंगे, उसके लिए आप वेट करिए। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इवन कमेंट करें, अगर नहीं अच्छा लग रहा तो भी, अच्छा लग रहा है तो भी, नहीं अच्छा लग रहा तो डिसलाइक करके कमेंट में बताएं क्यों नहीं अच्छा लग रहा, और अच्छा लग रहा है तो वेल एंड गुड। आप हमें टेलीग्राम के लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। कोविड नाइन्टीन से बचें, आज केस बीस हज़ार से ऊपर जा चुके हैं, हमें घर पर रहना है, सेफ रहना है। नमस्कार, God bless you all, take care, bye bye.